Indore को बेसब्री से इंतज़ार था कि मेट्रो कब आएगी, लेकिन आप देखिए हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं कि मेट्रो के डिपो में जो है ये कोच आ चुके हैं। कल हमने आपको सबसे पहली तस्वीर दिखाई थी जब झलारिया में ये कोच पहुंचे थे, बड़ौदा के सावली से ये कोच निकले थे और अब जो है ये इनको ट्रैक पर उतारा जाना है। हमारे साथ मेट्रो एमडी, मेट्रो के डायरेक्टर शोभित टंडन जी, हम उनसे जानेंगे। सर, अब लगभग 800 किलोमीटर की दूरी तय कर कर यहाँ पहुँचे हैं, किस तरह की प्रक्रिया अब होने जा रही है?
ये कोच ये वहाँ सावली से 23 अगस्त को हमने रवाना किए थे और हमें खुशी है हम अब यहाँ पर इस स्थिति पर पहुँच गए हैं और समय से हम जो हमने डिसाइड किया था उसके हिसाब से अब हम आज इसकी अनलोडिंग कर रहे हैं। इस ट्रेन सेट में तीन कोचेज़ हैं। पहला कोच हम अभी अनलोड कर लेंगे और तीनों का हम आज ख़त्म करके और हमें अब चूँकि अगले स्टेप में ट्रायल की ट्रेन फॉर्मेशन करना है, उसके बाद उसको ट्रेन अपने टेस्ट ट्रैक पे चलाना है और उसके बाद फिर मेन लाइन पे ले जाना है। चूँकि सितंबर में हमको फाइनल ट्रायल करना है, चालू करना है, तो उसकी प्रक्रिया आज हम शुरू करेंगे। आज हम फोर पॉइंट जैक्सेस को उतार के और फिर आगे बढ़ जाएंगे।
सर, पहले हम बात करें कि ट्रैक को लेकर कि सेफ्टी मेजर्स को लेकर हमने, क्योंकि ट्रायल भी करना उससे पहले हमको सेफ्टी ऑडिट और ये सारी चीज़ें करनी होंगी, तो वो क्या प्रोसेस है, और उसके बाद हम बात करेंगे कि इन कोच की खासियत क्या है।
सेफ्टी मेजर्स के लिए हमारा जो किसी भी ट्रेन के ट्रायल करने के पहले एक तो हमको उसकी रोलिंग स्टॉक कोच ज़रूरी है, ट्रैक ज़रूरी है और ट्रेन का पावर ज़रूरी है। यही तीन चीज़ें मेन होती हैं। पावर के लिए जो उसके इंस्पेक्शन होता है इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टर का, वो हम एक एस सी थ्री का हो चुका है, बाकी हम अगले तीन दिन में चार दिन में कराने वाले हैं। ट्रैक हमारी ऑलरेडी ले हो चुकी है और उसका जो इंटरनल इंस्पेक्शन है वो हम कंप्लीट करा लेंगे। और ट्रायल के लिए एक्चुअली हमारा इंटरनल इंस्पेक्शन सफिशिएंट होता है कि हम अपने, चूँकि हम अभी पैसेंजर नहीं ले जा रहे हैं तो अभी हम अपने अपने स्थिति पे हम हम उसको ट्रायल कर लें करेंगे और जब हम कॉन्फिडेंट हो जाते हैं तब हम सी एम आर एस को अप्रोच करेंगे कि वो हमें अनुमति दें, जिससे फिर हम पैसेंजर्स के लिए आर ओ डी जो कमर्शियल रन होता है वो हम स्टार्ट करेंगे। वो हमने जैसा पहले बताया था एम डी साहब ने कि हम करीब अप्रैल या मई में हम ट्राई कर ट्राई टारगेट करेंगे।
सर, कोच की खासियत के बारे में बात करें, क्योंकि आ, मुझे जहाँ तक जानकारी है शायद देश का पहला, विश्व का पहला मेट्रो प्रोजेक्ट होगा जो इतनी तेज़ी के साथ बना होगा।
ये Madhya Pradesh मेट्रो के लिए इम्पोर्टेंट बात है कि हम दो सिटी में एक साथ एक महीने के अंतराल में ट्रायल शुरू करने जा रहे हैं, जो आज तक मेरी जानकारी में तो और कहीं नहीं हुआ है। और एक प्रोजेक्ट इटसेल्फ बहुत बड़ा एक्टिविटी होती है किसी भी ट्रायल को शुरू करना। ट्रायल शुरू करना ही बहुत बड़ी एक्टिविटी होती है बिकॉज़ सारे सिस्टम्स का इंटर इंटरलिंकिंग इम्पोर्टेंट होता है और वो प्रूव हो जाता है। उसके अलावा ये कोच विश्व की आधुनिकतम जो तकनीक है उससे बनाया, मतलब उस पर संचालित होगा। हम लोग गोवा टू और गोवा फोर जो तकनीक होती है वो उसके लिए इसको डिज़ाइन किया गया है। शुरू में हम गोवा टू पे चलाएंगे और फिर उसको धीरे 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 गोवा फोर पे स्विच ओवर करेंगे, जो कि बहुत सेफ और ऊर्जा संरक्षण के लिए इम्पोर्टेंट टेक्निक है।
सेफ्टी मेजर्स की बात करें कोच के अंदर, कोच के अंदर क्या-क्या सुविधाएं होंगी, क्या खासियत है कोच की, कितने पैसेंजर एक बार में ये कोच जो है वो ले जा सकते
ये कोच जो है जनरल कैपेसिटी जो है इनकी है तीन सौ कोच की, तीन सौ पैसेंजर्स की कैपेसिटी है खड़े होके, और करीब करीब पचास आदमी बैठ के जा सकते हैं।
हैं पैसेंजर?
टोटल ओवरऑल नौ सौ के आसपास की कैपेसिटी आएगी, नौ सौ से थोड़ा ज़्यादा। और इसके इस कोच में कई तरह के सेफ्टी के फीचर्स लगाए गए हैं, इंक्लूडिंग कि हम ट्रैक की मॉनिटरिंग भी हम इस इसके साथ इस कोच के साथ ही कर सकते हैं, जो नॉर्मली अलग से आदमी को लगा के करनी पड़ती है। इसके अलावा जो मैंने आपको बताया था गोवा फोर्ट तकनीक है, उसके अपनी रिक्वायरमेंट होती है सेफ्टी मेजर्स की, वो हम पूरी की पूरी फॉलो करने वाले हैं। तो सेफ्टी में तो ये विश्व स्तर स्तरीय कोच है।
सर, ये जो क्रेन आई है जो इन कोच को उतारने के लिए, इसकी भी कोई अपनी खासियत है? क्योंकि इतनी बड़ी साठ टन का वजन है इसका कोच का, अपने एक कोच का, इसको उतारने के लिए भी स्पेशल टेक्निक का यूज़ किया जा रहा है।
क्या है, नॉर्मली कोच को जब पहले की टेक्निक होती थी उसमें आपको याद होगा क्रेन से उतारा जाता था, दोनों तरफ से क्रेन लगा के। वो थोड़ा सा अनसेफ हो जाती है कभी-कभी कि उसका प्रॉप इधर-उधर हो जाता है। इसी के लिए ये तकनीक स्पेसिफिकली इस कोच के लिए, इस तरह के कोच के लिए बनाई गई है, जो कि आप देख सकते हैं बहुत सेफ तकनीक है, जिसमें आप उसका ही कैलिपर उठाता है और उसको नीचे वो उठा देता है। सिंपल तकनीक है, लेकिन स्पेसिफिकली सेफ सेफ्टी के लिए बनाई गई है।
सर, आज हम जो है वो कोच को ऊपर ट्रैक पर रख पाएंगे या फिर बाद में ही होगा ये, अभी सिर्फ अनवील होकर नीचे?
अभी तो अनवील होकर के इसके बाद हम इसको अंदर अपने जो इंस्पेक्शन लाइन है उसमें लेके जाएंगे। तीनों कोच को हम फॉर्म करेंगे, इनके इलेक्ट्रिकल कनेक्शन बनाए जाएंगे, इनके जो एयर कनेक्शंस हैं, इसके बहुत सारे कनेक्शंस हैं। फिर उसके बाद इसको चार्ज करना होगा, उसमें समय लगता है, तो नॉर्मली तो उसमें ज़्यादा समय लगता है। हम कोशिश करेंगे कि जितनी जल्दी जल्दी जैसा सीएम साहब का इच्छा है उसके हिसाब से हम ट्रायल करने की कोशिश करेंगे।
सर, आखिरी सवाल कि कब वो ट्रायल की तिथि होगी? सितंबर मिड में हम ट्रायल करें।
मिड मिड सितंबर में ही सीएम साहब ने बोला है, उसी के आसपास चौदह पंद्रह के आसपास की बात है, तो उसमें।
तो बिल्कुल जिस तरीके से सीएम महोदय चाहते हैं कि 15 सितंबर तक जो है वो इसका ट्रायल रन हो जाए, और जिस तरह की अभी व्यवस्थाएं चल रही हैं और जिस गति से काम चल रहा है उससे अधिकारी भी श्योर हैं कि 14 सितंबर या 15 को ट्रायल रन कर सकेंगे। मेरे सहयोगी लोकेश कश्यप के साथ प्रवीण सावंत, Digiana News, Indore.